जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। सावन मास की पूर्णिमा 30 अगस्त के दिन है। इस दिन करें एक छोटा सा अचूक सा काम जिसको करने से जीवन की हर समस्याएँ दूर हो जाती है। सिर्फ़ एक छोटा सा उपाय है, घर का परिवार का सदस्य कोई भी कर सकता है। जैसे कि पूर्णिमा पूर्णिमा और चंद्रमा। चंद्रमा को आपको मैं आज ये बताऊँ कि चंद्रमा किसका से कनेक्टेड है, आपकी माँ से। चंद्रमा का जो कनेक्शन है वो माँ से होता है, आपके मन से होता है। तो आपके घर में अगर माँ है, जी सबके घर में माँ होगी, अपनी माँ का आदर सम्मान ज़रूर करना चाहिए और माँ का आशीर्वाद भी ज़रूर लेना चाहिए, चाहे वो बच्चे हो चाहे फिर वो बड़े हो। माँ के लिए अपने बच्चे बच्चे ही होते हैं। तो आपका जो मैं आज उपाय बताने जा रही हूँ वो यही है, आपने अपनी माँ के हाथ से एक मुट्ठी चावल लेना है। एक मुट्ठी चावल आप कैसे लेंगे? साबुत चावल दे दीजिए अपने माँ को और फिर आप किसी पात्र या कटोरी में अपने हाथ में लीजिए और माँ से कहिए कि उसमें ये चावल डाल दे। वो कटोरी या पात्र को अच्छे से भर लीजिए चावल से। माँ का आशीर्वाद लीजिए और उसके ऊपर आप एक बेल पत्र रख दीजिए। जैसे कि सावन की पूर्णिमा है, सावन बीत चुका, आखिरी दिन है ये, इस दिन ज़रूर से ज़रूर ये उपाय करें। पूर्णिमा की रात में आपने ये उपाय करना है। पूर्णिमा की रोशनी में आपने इसको एनर्जेटिक मतलब इतनी ऊर्जा दे देनी है कि जब आप इसको रखते हैं अपनी तिजोरी में तो आपकी तिजोरी भी धन से भर जाती है, उसमें भी ऊर्जा आ जाती है, नेगेटिविटी जितनी भी है वो दूर हो जाती है। आपके अगर लक्ष्मी किसी ने बाँध रखी है तो वो भी समस्याएँ दूर हो जाती है। माँ से आपने एक मुट्ठी चावल लेना है, उसे आप किसी पात्र में रख दीजिए, चाहे फिर खुला रखेंगे, इसलिए इस पे चंद्रमा की पूरी रोशनी आनी चाहिए। तो आपने क्या करना है, कटोरी या पात्र में इसे रख दीजिए। एक बेल पत्र लेंगे, वो आप इस कटोरी के ऊपर रख देंगे। रखने के बाद आपने ये कटोरी कहाँ रखनी है, आप अपनी छत पे रखेंगे, टेरेस पे रखेंगे, या तो आप बालकनी में रखेंगे, जहाँ चंद्रमा की रोशनी आएगी। बस आपने छोटा सा काम करना है, कुछ और इससे ज़्यादा नहीं करना है। आपने इस पात्र को पूरी रात के लिए उस चांदनी की रोशनी में रख देना है। पूरी चांदनी की रोशनी इस पे पड़नी चाहिए। अगले दिन सुबह उठिए, स्नान आदि करने के बाद आप इस पात्र को उठा के नीचे अपने मंदिर में लेके आए, इसे मंदिर में माँ लक्ष्मी के समक्ष रखें, पूजा आराधना करें। आपकी जो मनोकामना, जो इच्छा है वो आप बोलें कि मेरे घर में धन पैसा ज्यादा बढ़े, वृद्धि हो, माँ लक्ष्मी का स्थिर वास हो, इस तरह से प्रार्थना करते हुए इसे आप लाल कपड़े ले लीजिए या पीले रंग का कपड़ा ले लीजिए, आप उसके अंदर इस चावल को और जो बेलपत्र है उसे रखकर पोटली बना लीजिए और फिर इस पोटली को आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए, चाहे दुकान के गले में रख दीजिए, व्यापार स्थल पे रख दीजिए, कहीं पे भी आप रख दीजिए। फिर देखिए आप चमत्कार, आपकी जो धन की समस्याएँ हैं वो सारी दूर हो जाएँगी। भगवान शिव शंकर आपको इतना आशीर्वाद देंगे, माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी और ये चीज़ ऐसे सिद्ध हो जाएगी। पूरी रात आपने कोई मंत्र या कोई पूजा पाठ नहीं करनी, सिर्फ ये छोटा सा उपाय करना है और माँ का आशीर्वाद लेना है। जी हाँ, बस ये उपाय करके देखिए, आपके धन की समस्याएं सारी दूर होंगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मुझे आगे दीजिए, फिर आऊँगी इसी तरह की अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा दोस्तों। और हाँ, कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना बिल्कुल भी मत भूलिए। आप मुझे आज्ञा दीजिए।